दियर कल्यान, प्रेम को उजालो कथा लेखी रहे को मा, जब अल्यक नथाल्चो ग्रणा का कथा हरू जिबन का प्रेम हरू, जिबन का त्रिश्णा हरू जिवन का अनु राग हरू जिवन का खुशी हरू किने टे भीगना विकराल हून्च नं टेर कलेान कैले काई मा समझन्छू मेरो जिन्दगानी को पाना लाई मा ध्यरे पुरानों पुस्ताको माण्छे तर जब मा सुन्छू टेर कलेान तिमी लाई तवा मलाय लाग्छा, मांचे का कथाहरू, मांचे का बास्तभी कथाहरू, रसरी टपक कठी बेर, जस्ताको तस्तेई प्रसारण गरी दिदा, मांचे हरूमा आण बढ़चा, हिकमत बढ़चा, रा दुखली दुखलाय काडचा, रा मांचे मा हौसला बढ़े राऊँचा यति खेर जिन्दगानी मा जिन्दगानी को यो हिस्सामा गटे का मेरा विखत का गटनारो मती मलाई सुनाऊना जान्छू मेरो नाम पवन कुमार जाहा हो मेरो जन्मा आजबंदा धरही बर्स पहले अर्था बिक्रम शम्बा द्यजार बीश साल को मंग्शीर सत्र गते सगर माथा को नाम ले चिनिने अंचल अर्था सगर माथा अंचल को सबतरी जिल्ला को हनुमान नकर मा भायको हो मेरो जन्मा रजोगीनिया एक मा भैको हूँ पथी हमिले बसाई सराई गरेको मैं एक घरीब किसान परिबार मा जन्मी एक एक पलो चोरा हूँ में रवुवा पेशाले सामन्य ब्यापारी हुनों दियो पथी गायरा आमा ग्रहनी तेन जाना दिदी हरुलाई जन्म दिये पची छोरा जन्माऊने आसमा भुबाले मलाई जन्माऊनो भैव छोरा न जन्माए नरक जन्चस्ता नरकमा पर्चस्ता परने परम पराबादी सोचाई बाट छोरा को लागी जन्मा भैको घर को एक पलो चोरा हूँ थेसे ले मैंले घर मा धेरई मान मरे आदा पाय दिदी हरू बंदा मैंले सानमा अनुमान नगर को सिरी मधुआपुरा स्कूल मा पढ़ेग। अहले तियो ए स्कूल को नाम परिबरतन भाई शके कोच ले दिदी हरू समय पढ़ेग। तराय का चाड हरू परमपरा हरू छट हरू छट हरू छट होली दसे दिहार सबई सबई यादाउं समलाई छोरा को रूप मा एक लो बहर जन्मेको ले उखला मलाई बुवा आमा अरूले आउधी माया करना हुँँद्यू यसरी महिले मेरो बालापन हनुमान नगर मा बिताएको त्यों कंकाल निमाई त्यों बार दाहा त्यों हनुमान नगर बजार बालापन देखिया हिले समापनी अस्मृति मा ढलकी इरांचन छोली इरांचन समय विद्धय कया म सुनाऊचु दियर गल्यान मेरो गथा यसरी समय का पाना हरू पल्टते जाने क्रम मा कक्षा कोठा हरू पनी साहार दे गए अर्थात कक्छा कोठा क्रमा साउकला दे गए दिदी हरुपनी पढ़ाई कारण ले स्कूल मा कक्छा कोठारू मजस्री परिबर्तन गरते ही गए बिक्रम शंब धोयजार पईतीस साल को मंग्शीर मैना को कुराओ मते थी बेला पंद्र बर्च को थी मेरो जेठी देडी पूर्णी मा जहां को विभा हुने भायव केटा पक्छे को परिबार ली मन पराई मेरो दिदी लाई र मेरो बुवाले पनी मन पराऊन भायव केटा पक्षलाई तरा सभय एक कुरा वक्चे भाय पसे केटा पक्षल्य दहेज महागयो बभाला गभारो भाय बभाले शस्टवमा शमश्य एथा बत थीओ तियो पनी 35 साल तेरको कुरा दहेज बिना छोरी को भी भाहूं दही न दियो तेरकले आ Sedd मा मेरो पुष्ता को कथा सुनाऊचु रा अहिले पनी मैले भोगी को कथा सुनाऊचु मा आफनो छोरी को कथा सुनाऊचु रा यह सरी मेरो भुवाले जग्गा बेशनु भाय रा केटा पक्चले मागे यह अनुसार को दाईजो जिनु भाय मलाय राम मुड़ु संग याद चा बिक्रम शंबाद 25 साल को माग 29 कदे देदी को विभावाय कदियो एकलो भाय को रोप मैले विभा मन्डब मा देदी लाय गर्णु परने कर्मारू मैले बुबाले आमाले रा अरू देदी हरूले रामरा आफंत हरूले गरे रा सारा का सारा आबस्यक अनुसार को केटा पक्षेले माने मागे को दहेज अनुसार संपूर न कुरारू देर बुबाले जेठी दिदी लाय आपनु कार्मागार पठाउनू भायो मा सुनाओ चू यू यूटा कथा हो यू यूटा दहेज को कथा हो देर कल्यान मा आज बर्षो हों पची, मा आज तिम्रो कारेक्रम मार्फद सुनाऊ रमालाग्य। मा सुनाऊचू, मेरो गदा, मेरो बबा को पुस्ता देखी, मेरो पुस्ता रा मेरो छोरी को पुस्ता समा, तराहिमा कसरी घर्चन गड़ना आरू, देल खोलेर सुनाऊचू, बस देल खो थाके को कथा जस्तो, बुल्दा बुल्दे थकीत मन जस्तो, कैले बातल भित्र, कैले बातल बाईर, घरी हराउने, घरी लुखने, धरी को चंद्रमा को जस्तो, मेरो कथा। थाके को कथा जस्तो, बुल्दा बुल्दे थाकी सक्वे को मन जस्तो, कैले बातल भित्र, कैले बातल बाईर, घरी हराउने, घरी लुखने, धरी माँ चंद्रमा को जस्तो, मेरो कथा। मैं सुनाँ चू एसरी विक्रम शंबत देजार पैंतीस साल को माग महिना को दुस्चरो हप्ता मेरो जेठो दिदी को विभा भाय दैज सही दिदी को विभा मेरो वाले को सरी करना भाय त्यों मलाई थाज मन न लागी न लागी आपनो घर खेत बेचे रबो वाले विभा गरन मतचाने थे बिक्रम समवा दोयजार स्टीस साल माा पंचाइक विरुध दगरे को आंदो लन लन पघी जनमत संक्रा को ayakamala yaa तेज साल मेरो विह सल दियो रत्यों साल जनमत संक्रा को कारन लिए मैरो एसल ची राम रोशना बाय न रमयले सैंतीस साल मा एसेल दियो चुमा अथा पंचाय बिरुद्ध को अभियान मलागे को आजपनी सम्चन चुमा तरह देजार सेंटी साल मा पास भए पची बभाले मलाई काट फंडू पठाऊनो भायना घार को एक क्लोच वरा बभाले सम्जानो भायन थ्वराले यहीं पड़ोस मले तहीं पड़े गार एक स्कूल एक स्कूल गार को जिम्मेवारी को साज साते भभा को राजनितिक आस्ता को कारण ले होला मा पनी राजनितिर आस्ता राखते र रहर पनी लाखते। तर परंपरागत पंचायती सासनली आपनो सामराज्य जमाई रहको तेती ब्यलागो संदर्वमा राजनिती भंदा गैर राजनिती कुराहरू गर्नु पर्ने हुंदियो। गुमाउर पाराले राजनिती गरेंदियो ये सरी समय बिद्धी जाने क्रम बिक्रम शमब दोयजार अर तीस साल म अरको दिदी को बिभा हुने बयो सब्तरी बाट तेती ब्यलापने दाई जोको नाम म भवा माती धरी ठुलो अबरोद आयो राज सब्तरी बाटे उने बिभा दियो पहला सामानने किसमले बिभा छिनियो बिभा छंदा कुने कुरा बायन जब बिभा को कुरा सब्तरी छिनी सके पची राज इंगेजमेन को कुरा आउनो भन्दा आगारी सब्तर अर्वत रहल्ला फईली सके पची फेरी दहेज को गुरा उठियो दहेज मिना विभा को कुरा सम्भाब जस्ती दियो तेसेले भुबाले फेरी भाय को आफु संग भाय को जाय जेथा बेशनु भाय अरकी छोरी को लागी मलाय राम रो संग याच ते दीन हर मा ववाले गरे का दुख का कुरार ववाले गरे का शंगर्श का कथार मलाय अज़े पनी याच तेस पसी भुबालाय मायली दिदिको विभा अपसाद ववालाय रोग लेचे अमते ही लग्यो ववालाय गारों मासूस भै बेवास आए पनी ते ती राम रो समझ चलना सके न शमस्या जहीं को तहीं दियो समय गुजरते ही गए समय आगारी बढ़ते ही गए रम घर को एक क्लोच वरा ना सब तरी जिला छोड़े रजाना सकती ना तमा आगारी बढ़ना सकती किने की बेवाहार ले मलाय त्याम तरी लागे उटेर कल्यान राजनेतिक महोल मा रमाउना खोसदा खोसदे कईयों पठक मलाय पुलीश ले पकड़े का दीन हरू पनी अजय यादाऊच मा किने राजनेति मालागे मलाय धाती है न तरमा चाहन ते पंचय ती बेवस्था ढलोस तेस पची बिक्रम शंबत दोयजार पैतालिस साल को आंदोलन मा हमी सबई होमियों तराए बाट रच्चयालिस साल को आंदोलन पच्ची को परिवर्धन लिग अब केही नया पन लेओं चाही जस्तोला के को तिव रच्चयालिस साल मा देखी माती को दीदी को बिभा को गुराओ देर गल्या मा सुनाओ चु मेरो कदा मेरो दीदी को बिभा होदा केटा पक्चले इंगेजमेंट भाई सके पची मागे को दहेज दिन न सक्दा दिदी को भीभार रोक्यो तेही पीर ले दिदी ले गर को सिलेंग मा दूरी लगायर आफ नही पास्चो लगायर आत्मा अत्या गर्न भाई तेह रिदय बिदारक गटनाले आच अपनी मन बोलज़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ जब तिम्रो प्रोगाम सुनन धाले तप यो उमेर मापनी मलाई मेरो कथा बाटन मान लाग्यो कसरी दहेज को नाम मा तराईले तराईले जलाऊंच कसरी दहेज को नाम मा तराईले तराईले को बदलालेंच मलाई आज सुनाऊन मान लाग्यो मा देखी माती को दिदिले लाज को कारण, इच्छत को कारण सेलेंग मा जुन्येर यो जिन्दगानी को परदालाई बंद करें त्यो दिन गार मा रुआवाशी चलेको आमा ब्यहोश भायेको पुलीश रुआयेको दिदिलाई जलाउना लगेको सारा कुरा चल्चीतर जस्त दैशा लाग्चा मलाई कसरी बनो ते मिलाई टियर कल्यान कसरी सुनो ते मिलाई यसरी दिदी गुमाए पची मेरो परिवार सिथील भाया बुबा को ओठ मा कहिले ही पनी मुस्कान जायन बबा उदास उदास उनोंदिर घर को कौशी को गमलाम फुलन न सकेको फूल जस्ते उदास उदास बुबा को जिन्दगानी लाई अलिकती रंग भारना को लागी मेले बिभागर ने मन साह ब्यक्त गरे दिदी को मृत्य उपशाथ एक पर सकठी बची दो योटा दिदी हरुलाई साची राखेर मा बिभागर चु घर मा खुशी लियाँ चु बनेर मेले बिभागर ने बचन दी बबा को ओठ माले कती मुश्कान जाओस बनेर मेले गोसना गरे डियर कल्यान मा ज़ शुनाओ चु तपालाई योटा दहेज ले पिडी सामाजिक बंधन बाठ उकलाण न शकेको जेली एको तराईको कथा हो यो मा ज़ सुनाओ चु दिल खोलेर बस दिल खोलेर सुनाओ चु मेरो कथा लेकन चाहर अपनी न सकेने यी कथार बोलना चाहर अपनी बोली ननेशकी ने यी बेधार अजम लेखी रह को चु दिमीलाई जब आफ नो लागी अप अप त्यारी लो लाग चाह आफ ने गटनार तब जिन्दगानी अप त्यारो दो साथ मागर उभी दो रह चाह तही उभी एको कथा मा सुनाओ ये सरी दीन हरू भी देग है महले बिभा अगरने कुरा गरहे पचि भुबा आमाले पनी मन्चाय ब्यक्त अगर नभाय तेती ये ब्याला राज भी राज की एक जाना केठी मेरो लागी श्वाउँँदो बदू बने राइन नाम नमिता जहां थियो आमरो कुरा सबई तय भै पचि भुबाले देज चाही देन बंदा बंदे मामा घर को दबाब बाठ मामा हर को दबाब बाठ हमिले देज स्विकारनों परने बात यता भाय नत्रा हमरा थोरा हरू पढ़नों को कुने अर्था चैन रामरो सावा बंदो भै यसलै देज को रूपमना लीन वाला यो हमिले ठोरी रज्य ज्वाहि लाइ देच को खुआदो बंदन भै थे लिए योoring को रूपमा मेरो करमा परिज करू देज को कारन ठोड़ी गुमाये को मेरो परिभार ली मेरो देज ले रभी भागर तरही को संसकार तरही को परंपरा कती भीकर आल से टियर कल्यान तेही देज को कारण गुमे को मेरो परिभार अर्थात मेरो सानी दीदी लाई एंगेजमेन भाई सके पची यटा को परिभार ले हनमान नगर को खर मागयो आफू बशी रहे को घार का सरी दिनू नवाय पनी घडेरी माग्यो बुवाले ता घार बेचेर दिन तयार होनों थियो तरह त्यो कुरालाई छोरेली बिरोत करी रजस्को परिणाउ म्रेत्य उपाय तेही परिवार ले दहेज लेर मेरा विभागारे छोराको मांगो घडेरी आयो मेरो नामा अर्थात मेरो परिवार को नामा यसरी दहेज मां जिन्दगानी बिद्दई कयो मेरो परम परागत दिदी हर को र मेरो पनी अब अमा सुनाऊ उसो मेरो कथाट येर कल्याट जिन्दगानी का यी कथारू सबका लागी सिक्ष्या बनास में यही जान्च विवापस साथ मेरी श्रीमती आमा बनने बही बवाले तेस्पची पुरान विवार में लाऊन अनुमान नगर को घर बेचे रह दोयोटा गढ़ेरी किन नुबाय योटा गढ़ेरी में घर बनाऊनुबाय रारको घर डी बेचे रह मैंले केही घरोष छोराले बने रह बवाले मलाई अनुरोध करनुबाय रत्ति ती ब्यला मेरो श्रीमती आमा बनी जोरी जन्मिये पशी मा सोचे को थिये घर मा खुशी आउँच बवाले ते केही बननुबायन तर मेरे आमा कुश अनुहार मली इन दियू दहेज को कारण ले होखी के कारण लेओ आमाले एबोर्शन गरे को भाय पनी उने धियो बनेर मैं तली बासा मा मलाई बननुबाय तेस पचे मा चांगा बाट अखाशे जस्तो भाय मैंले सोचे आवा मेरो छोरी को भीवा दहेज न दियर अगर्च मैंले आमालाई तेही बचन दि तेस पचे का मेरा दिन अरू अगाडी बढ़ते ही गय दियर कल्यान बिक्रम शंबत दोहजार 47 साल को बदव अठार अगदे मेरी छोरी को जन्मभय को दियू तेस पचे मेरो अरको छोरा को जन्मभय एक पर्श पचे 48 साल म बबाले तेस पचे का दिन हरूमा छोरालाई कठीन हुँचा बनेर किनी दिय को घडेरी बेचेर मैले हनुमान नकर पार ही तिर इटा को ब्यापार सुरू गरे अर्थात इटा भट्टा सुरू गरे ब्यापार राम रही दियू समय गुजरते ही जादा बिक्रम शंबत दहजार उनान पचास साल मा बिबाब बबाब बितनो भाय भारत मा रत्यसको एक बर्स पचे अर्थात भिक्रम शंबत द्याजार पचास साल को चैत्र तीन काते आमाले संचार त्यागनो भाय तही पटना के हस्पिटाल मा हमी तेहां बाट उपचार कराऊन पटना जाने क्रम बबार आमा को दुभेई को मृत्यो भाय भबा आमा को मृत्यू पची दोईजाना दीदी हरू दोईजाना संतान सैत मेरो परिभार चल देएकर दहेश को गथाले गाँचे को मेरो परिभार ले उमकन मुश्कील परी रहे को बेला मैले इंडिया बाट को पड़ा हरू लेर काटफांडुमा सप्लाई करने ब्यवसाय गरन दाले इटा बट्टा को सवार्शा दे त्यो योटा राम्रो दियू देल्ली बाट बिभिन्न किसिम का कोटन का कबड़ा हरू लेर काटफांड को इंद्रचोग पुतली छड़क लगायत नेपाल का पोखरा बुजोल लगायत का बिभिन्न ठाहर मा सप्लाई करन दाले मैले तेसले अलीकती राम्रो स्वरूबली देई गयो बैपारको जिन्दगानी को त्यो पल्मा जिन्दगानी को त्यो हिस्सामा आयर मैले मेरा कथारो सांत देई लागी तेस पची छोरी हरूलाई अब मैले तराहे मा पड़ाये बने इन्दगानी अरको चेतनालाई परिबर्तन गर्ण शक्की धैने भनेर इन्दगानी अरको मानसिक्तामा परिबर्तन ल्यावनो पडचा बनेर मैले छोरार छोरी लाई काटफान्ड मा बोड़ेस करेर पड़ावनी विचार करे मा सुनाऊचू मेर छोरी को कथा सुनाऊचू देयर कले आन दाइजो को नाम मा तराहे ले तराहे लाई हिपी को तराहे ले तराहे लाई डशे को तराहे ले तराहे लाई गात्र प्रती गात करेको युकता आच दिल खोलेर सुनाऊचु बस दिल खोलेर दियर कल्यान पुराना कथा हरू पुराना सम्झना हरू पुराना स्म्रेती हरू मन्छे कलागे प्रीय अवंच मन्छे कहले काई याद मा डूबने करच मन्छे कहले काई याद मा बगने करच देरे का पीरती का कथा हरू रतिन का याद मा बगे को मा आज मा अपनो जिवन को रसामाजिक बंदन को याद मा बगे को छू रति मिलाई मेरो कथा सुनाई रहे को छू देर गल्यान एसरी तराई को जटील तावाट निस्कन रदहेज को चपेटावाट आकरान तक परेको मेरो परिवार ले गुमाय का तुक्प्रई कथारू जन मेरो सानू दिदी को मृतीव पछी बबावाआमाले तेही पीर ले आपो वित्र रोग जन मावन बय रदेही रोगले बबावाआमाले लाग्यो जिन्दगाणिका दुखारू जिंदगाने का पिड़ारो आप ही माधी तरह दहेज को कारण ले इंगेजमेंट भाई सके को बिभाला रोके पची समाजिक मरे आदा रह इज़त को रह तेही इज़त बाट बस न को लागी दिजले गरे को गलत नेनाय ले साचे हमरो परिवार दुखी रह नीरी हेबं देख है तरह महेले ठीसको बदला मेरो स्रीमती को दहेज मायको गड़ेरी बेचेarm महेले छोरारा छोरीलाय काटफांडू पढ़ाए छोरारा छोरालाय काटफांडू मा बोडर स्राकने बिचार गरे रह काटफांडू को जेमसे स्कुल माम अहले परना गरे तेथी बेला तियो इस्कूल साने पामा थियो अहले जेमसे स्कूल काटफांडुको धापा खेल माझा लहेत फुरस्ती मलायराम रशन याच छोरी ले बने कि थी बभा तापाई सेंगा पैसा चर तेथी माम अहले बने जोरी तेशको चिंता ना गर जब छोरारा जोरी स्कूल मा पढ़ते डियर गल्यान तब हनुमान नगर का दीन अरू अत्यंते कठीन थी एका तिर सामाजिक ब्यक्ती भाएको कारण ले समाज का गटना हरूमा पनी सामेल होनो पढ़तियो एका तिरह उट्टा बटना दीू अर्को तिरह इंडिया बटा सामाल ब्यक्त ना गटना नंगर काम भीषन जोकी इंपोना काम दीू काती पैःचा ना बागती कईयों रात महरा श्रिमाथी शुटेका चैना पाभिषी Oak जे गौलागी कईयां रात महरा स्रिमती रोहरवा से काचू थोरा छोली को फीका से तिर नहीं बने रहा तेही कारण ले तेही पीर ले मैं ले राजनेती छोड़े अन्य कुने पस्चा ताप चाईना राजनेती छोड़े किने की राजनेती एती खेरा मान्ची को लाग्या हाव घात करने भी से भाई सक्यों तेसेले मैंले राधनिती छोड़े कमा मलायकुने पश्चा ताप चाहिन रा इंडिया बाट लियायका कटन का कपडा हरू रा सामान हरू बेचे रा काटफांडो मा मैरे छोड़ा छोड़ी को फीराम रशनक्तिर थी असन का थुप्रे पसला रूबाट जम्मा भाय का पैसा हरू लगे रा जेमसे स्कोल मा जम्मा गरे का दीन हरू इजजस्तो लाक्ष पोखरा भुटोल लगायत का ठावर मा मेरा ग्रहा करू थी यसरी समय चल देए गए समय गाड़ी बढ़ देए गए छोरा छोरी दसे मा हनुमान नगराऊ थी उन्हेर का सुच अरूमा परिबर्थन आउच रा आउस बनने चाहना दियो मेरू उन्हेर ले बिचार लाई अलिकती परिबर्थन गर्चन की भन्ने मेरू विचार दियो मले तिने उला देही बन्दी समाज मा उदार उनो बर्च शमय बिद्धाई गए बेक्रम शमब द्वेजा त्रिशटी साल मा छोरी ले एसलची दी रप्रथम स्रेणी मा पास करी खशी मा मेले गाउं भारी लड़ो बाढ़े मला याँजे इपनी याच अनुमान नगर को तियो मेरो टोल मा लड़ो बाढ़दा शोरी ले पड़ायर के गड़चास दहेज दिने परचा बरुत्यो पईचा जम्मा गरड़ा दहेज मा अलिदीश मने रम्रो केटा पाय हलचे नी चुरिली बनने मांची हरुपनी देखी मला याँजे रम्रो समय याच ति दीन हरुमा सबतरिके हनुमान नगर कंकाली नगल पारिका चार बदुआ पूरमा भायको कटना हो यू तियर कल्यान जहां तेती बेला मेरो बसो बास दियू मा सुनाओ उसो मेरो कटा एसलची पची जोरी ले आयेसी पढ़ने मन साहे बेकता गरी तिरसटी साल बाट रब इसटी साल मागा रव उसले त्यो पढ़ाई चक्काई रत्यस पची उसले अचानक इंजिनेरिंग मा नाम निकाली जोरी ले मा सुनाओ च्वाजत पढ़ा मेरो कथाटी अर गल्यान समय ले आबेग ले भाग्यले निस्की को यो सामाजी कथा सभाईकाला की प्रेरणा मनोस मा यही जाहन चू जोरी ले इंजिनेरिंग शुरू करे को अकिलो साल च्वाराली पनी प्रथम स्रेणी मा पास करें रह उसले बिज्ञान भिशे न ले रहा बेवस्तापन भिशे पढ़ने मन साय ले रहा उसले कॉलेज च्वाइन करें ती कॉलेज का खर्चा हरू जुटाउण न न सकता कईले कोशन सापड मागे रहा कईले ब्यभार चलाए रहा दुख का सुख का दीन हर गुजार दे आमिले च्वराच्वरी माती ठूल सपना देख्यों तेही सपना को खेती बाट बिस्ता रही बिस्ता रही अस्ताय का मेरा जिंदगानी का गधार माज़ चुनाओचू दिल खोले रहा चुनाओचू बस दिल खोले रहा समय ले बनाये का घाव हरू समय ले बनाये का चूट हरू कहले काई भूलन न सके रहा रिदय बाट बाईर निश्कतो रहेज तिने इन निश्की एका घटनारू तिने इन निश्की एका कथारू तिने इन निश्की एका पीर हरू जम्मा गरेड मान चेले आपनू जिंदगानी को कथाब बनाऊदो रहेज अर एक मान्चे का कथारो आफ नहीं हुँचन तरह एदिखे रमा योटा एस तो कथा सुनाई रहे कोच दियर कल्यान दिमी लाई जुन कथाले सामाजीक बंधन लाई समाज को रामरो बाटो लाई त्यागेरा समाज को आपठ्यारो बाटो लाई समाज पुखच रजसले बिकराल परिणाम निम्द्याँच नहुने अरू गरीब अरू थोप्रही थोप्रही मर्चन दहेज का कारणने तरहेमा अहले पनी समयले सिक्छाले बेवस्ताले देरे कुरा परिवासीत करी सके पनी तेही संसकार तेही रोग रद तेही परंपरा माल जेको तरहेले थोप्रही युबा हरूलाई बिच्छिप्त बनायकोच थोप्रही युबा दिहरूलाई दुखामा पीरमा रब प्रताडीद भायर बांचन बात ते बनायकोच मा सुनाऊचु मेरो गदा एसरी चोरी ले इंजीनेरिंग मा नाम निकाले पची हामीले दुखा गारेड़ मारा मेरो श्रीमा तिले चोरीरा चोरालाई पढ़ाउटेही के 2007 सालमा चोरी ले सीबिल इंजीनेरिंग पास करीडि उषीबल इंजीनेर बने रते ती बयला चुरी मांगना आइप पोगेगा धी यहोटा परिभार मैने छोरी लाय बने छोरी तीमी बिवाहा गरचु छोरी लहेले करदीन वभा माजाघियर खायर गरचु बने त्यही कुरा होदेई न भने पजि दहेज दिन न सके रा बिवाहा गरेन भने रा मेरा बारे मा नाना किसिम का कुराहरू फईलाईयो राजनिती करने हर ले इसलाई राजनिती क मसला समेथ बनाए तरह मेले हिकमत आरी न डियर कल्याँ ते मेलाई पंचु मेरो कता इसली सिबिल इंजिनेरिंग पास करे पची छोरीले ते थी बियलाको पपू कास्ट्रक्शन मा कामगरन दाली राज तेहां कामगर दा करते उसले शिर्प ते थी बियलाको सरकारी पोश्ट को लागी खुले को लोक्षेवामा लड़ने बिचार करी राज उसले तिन बर्ष मेनद करे पची बिक्रम शम्ब दोजार तिरत्र शाल मा उसले सरकारी कोटामा एंजिनेर नियुक्त भाई अर्थाद सरकारी जागीर पाई तेव पनी भावन बिभाग मा नियुक्त भाई छोरी छोराले पनी पड़ी पड़ दै गहिरे को धियुर काट फंड मा जाब गार न धाले बिक्रम शम्ब दोजार चोत्तर शाल मा मेरो परिबार ले अली कथी काचुली फेरे दियर कल्या मा सुनाऊचू मेरो कथा दिल खोले रहा सुनाऊचू दियर कल्या गटना बिक्रम शम्ब दोजार पचत्तर शाल को सब तरीके ये उटा परिबार चोरा को लागी कुरा ले रहा है मेरो सचुराली को तर्फ बाट मेरे कही बोले न पच्छी बुद्धर जान दा परिबार रहम रोथी वहारो पनी जहां परिबार कई थी मेरी जोरी तेती वेला नेपाल स्काउट मा बने थी स्कॉट मा रहर गरती जोरीली केटा इंडिया को बैंगलोर बाट इंजिनेरिंग पड़ेरा आयको केटा प्राय तराय मा के चलन थियो बने केटारू बिदेश बाट पड़ेरा आये बने उने अरको सारा पड़ाई घर्च दहेज मा दिनू पड़्थ बिशेश करी इंजिनेर डॉक्टर पड़े का केटारू लाई अहले पनी तेव चलन था बाइरी रूप मा निर्मूल बाइस गे पनी तेव भीत्री रूप मा दिने चलन था महले श्री मती संग चला गरे जे जस्तो भए पनी केटा लाई बैंगलोर बाट पड़े रायको इंजिनेरिंग केई नवाय पनी साथी सत्तरी लाक्र प्याता हात्मा राखी दिनो परच बिवागो घर्च यत्रोच कसरी उन्च वला मेरो श्री मतीले बनीन च्वरी इसंग कुरा गर्नोन च्वरी को मनना दुखाऊं बनी मेरे रा तेस्पची च्वरी देती बेला काठवन्ड मैं थी दिदिर भाई समय बस्ती उन्हेर को सभई कुरा राम्रो थी अजा उल्टा कैले काई हामी लाई पैसा को अभापचा बने आमी पठाई दिन च्वरी बन्थी हुजीले आखा वरी ये राउंथी डेर गल्यान च्वरा च्वरी ले देस्व बन्दा तेस्पची मैले च्वरी लाई इस्तु प्रस्ताब आयको चा क्ये गरने बनेर प्रस्ण गरे केटा को परिवार राम्रो थी तेरो आमा को भाईली ले आयको प्रस्ताबो गुमाउन हुदै नबा बांचन सबाई जान आयरा केटा लाई बेटाव बनेर मेले च्वरी लाई आगरा गरे नबंदे आरको दिन च्वरी आय नाइट बस चड़े राई पुगी रत्यसको तेस्त्रो दिन केटा लाई बेटी उसले आफने हिसाबले जस्पसी उसले केटा मन पराई को कुरागरी मेले बने च्वरी अरू के कुरागरे हो उसन मेले केही इपनी गरेन तरह केटा बलाद मे लाक्समलाई च्वरी ले मन पराई पची अब तियो भी वालाई टुम्नों माल पुराउनू हम्रो जरूरी थी अब केटा को पक्षबाट अलेकदी दवाब सुरू भाय डियर कले आन मा सुनाओ सो आ केटा को पक्षबाट दवाब सुरू भाय पची दवाब एस कारांधियों की उन्यार छीठो भी भाय गरन सांधियों तरहा हमी पूर्ण रूप मा तयारी भाय सके का धियों तरहा यो कुरालाई कसरी पचाडी सार नहीं बनने चिन्ता उंदे गर्द मेरे त्यती वेला आफू बसने घर बेची देर गल्यान छोरी को विभाब को लागी देज को लागी आफू बसने घर बेची एमाईले रा हनुमान नगर कै और को योटा सानो घर की नेरा मात्य हां सारी आब मासंगा छोरी लाई दिने पईचा अर्था देज को रूप मा दिने पईचा तयार भाय त्यस पची आफू पूर्ण रूप मा तयारी भायी सके पची विभाब को कुरा अगाडी बढ़ाउना गेटा पक्षले अनुरोद करे अनुसार मा अगाडी बढ़ देगाई हैमरो परिवार बढ़ देगाई छोरी को इंगेजमेंट भाय एंगेजमेंट मा केटा को तर्फवाट दीये का गाना अरू देएरे थी अउठी मात्र थियान अरू चीज अरू पनि थी हामी मानसीक रूप मा अजा तयारी थियो यस्तो दीयेको अर्थाउंच तराईमा अजा देएरे दहेज दिनू परचे एंगेजमेंट सक्यो देएरे जेशो तराईमा कईले काई एंगेजमेंट पची पनि दहेज का कुराहर ओर चन रद थो प्रही थो प्रही विभाहर तोड़ी चन रद एंगेजमेंट भायको तेश्तो दीन मेरो छोरीले मलाई फोन गरे मैं सुनाओचु देर कल्यान मेरो जिन्दगानी को यो कथा सुनाओचु सबहलाई उधारन बनोश सबहलाई यो कथा बाट शिक्षा मिलोश तेसकारण मैं यो कथा लेखी रहकुचु मैं सुनाओचु आज यो कथा बस आज देर कल्यान कतीप आए कुराहरू लुकाउना खोजदा खोजदेपनी मन को भित्ता मा ठोकीर निस्का दो रहेज कतीप आए कुराहरू छोपना खोजदा खोजदेपनी छोपी दो रहेनाज जिन्दगानी का थुप्रही थुप्रही हिस्साहरू जिन्दगाने का थोप्रई थोप्रई भागरू, जिन्दगाने का थोप्रई थोप्रई पिडारू, मैले देखी को भेटी को, रपाय का थी चोटरू आज बांडना चाहे, तेर गल्यान, तिम्रो कारेक्रम मार्फत आज बांडना चाहे, ये सरी, एंगेजमेंट पछी, छोर संदंद काटफांडवाथ 우리 소리를 भनेन에 उटायसंते हैं देटासंते हैं, कश्कर केटायस भनेको उसके परिभाहर ले दानbies आइना पर हां मैं ले प्रश्ण गरे कि वने को छोरी ती मिले उसको बुवा आमारो कोई पने दहेज लेने पक्षे माँ चाहिनाट तेस कारण मैं ले यो विभा असुईकारी की अगेलो विभाम दहेज लिने जस्तो देखेरा मैं ले ते विभा असुईकार करेको किना कि छोरीले तयो बंद अगाडी को योटा विभा अश्विकार गती रैया बोच, यो विभा छोरीले स्विकार गती दाहेज नलीने कारन ले कुरा तयो भायको रहेज मैले सोदे किन त्यशो गरेको छोरी फेरी पची रिशावलाननी मेले यही प्रस्ण गरे, वहीना बभा हामी नया जे नेरेशन हूँ बभा उने अरू दाइजो मांगने पक्छे मां चैनन, मेले केटा लाई भनी शके रा केटा ले पनी बांच तिमी जस्तो पड़े लेखे को इस तो जागेर गरने केटी पाए पची, कसले दाइचो मांगच मा पनी इंजिनेर पर बनी शके को केटा, तिमी पनी इंजिनेरी पास करे की केटी आमी भी इसमा दहेज को कुरा हूनों मुदाई न मेले जत्ती अनुरोद करता पनी उने अले स्विकारे न बभा अब छूरी ले नहीं एसरी फोन गरे पची मेले तियो कुरालाई स्विकारे डियर कल्यान रा मेले मेरो स्रीम दिलाई शुनाई तेस पची पब रूप मा हनुमान नगर मा हमरो बिवाब है बिवाब को दीन मेले बने अब दहेज न लिये पचीती मेरो के कर्चोत मेले मेरो छूरी लाई बिवागरने जुआई लाई बने कहीने कहीत गड़नो पर मेरे छूरी ले बने यो जाड़ा को याम चबबा हमेले न्याना लोगा हरो बाड़ी दियो यहसपाट समाज लाई कही चेतना हुन्च मलाई धाज हजर को बहीनी ले दहेज को कारण ले पासोमा जुन्य रमरनो बाया मेरो हजर बा अर्थात हजर को बहारा हमा तही कांची छोरी मरे को पीर ले जिंदगी को हिसाब किताब छीटो सका है रह मृति को मुकमा पगनो बाया सारा खुशी हर शिने रह यो दहेज ले तराईला गाले कोच यो दहेज ले तराईला मारे कोच यो दहेज ले तराईला अपाराण गरे कोच रह यो दहेज ले तराईको घांटी अठ्याएकोच लोब्र लालाच मा मन्चे को जीवन बेच्छिपत पारे कोच कोई आगोमा जले सेखिये काचन कोई जले काचन कोई आत्मा अत्या गरे काचन कसले मारिये कोच यो बिकराल गाव बाट यो बिकराल समस्या बाट निसकनाई उपाई हामी ले समाज ले दिना चाहां चोबादे मैं ले उनी हर को कुरामाती सुईकार गरे तेस बची छोरी लेवनें यह दिखेर थुप्रही थुप्रही जाडोले कठांग रियेका मानी शरू जन तेव तौलाती रखो मुसलीम बस्ती मा रा तेव मुशार टोल का मानी शरू जाडोले लुक लुक खामते अस्ती बीहेमा खाना खाना आयको मैं ले देखे बभा तेने अरलाई दोती तेने अरलाई न्याना लुका हरू बाणी दिऊना बनी शोरी ले मेरा खाबात आशो जारे डियर कल्यान मैं ले ढाठे को ही ना मैं ले बर रहा घावाड आशुझारे छोरिले बनीन बभा किनरूनुबायर बनेर छोरिले प्रस्ण गरिन जोहाई ले बनीगार नुबायर मैं ले बनी मैं ले नसुचेको कुरा आजति मी आरको मुखभाट सुन्दरिशू मेरो दिधी दहेज को कारण ले जुन्येरा आत्मात्या गरी तरह तेही संसकार मा घुरके को मेरो परमपरा बादी समाज ले मेरो बिहेमा दहेज लिया रही छोड़ेँ अपने घर को चिली दहेज दिन न सके को कारण ले आत्मात्या गरे को घटना एक बर्स पची मेरो परिवार ले मेरो ससुराली संगा दहेज लियो मेरो परिवार को शामती दियन तरह अफन्दार को कारण ले तरह आज तिमीं हरो यस्तो बदे चावूँ तिमीं हरो नया जेनेरेशन हरो हो नया सपना हरो हो नया पुस्ताहरू, तिमे अरलाई मेरो सम्मान, तिमे अरलाई मेरो आदर्च, तिमे अरलाई मेरो इस्नेयाच, समाज तिमे अरू भाठे परिभर्थन होंच, तिमे अरू जस्ते युबाहर को सूँच बाठ परिभर्थन होंच, समाज नेताहरू ले परिभर्थन करने होईन जोड़ी तिम्यारो जस्ते यो भारू नाया सूंचले परिवर्धां करने वो मभल्दे थिये रुही रहे जो मारा एके छुरी आई मलाया अगालो मारी रह भगाने तई भनी पुभा नरुनोश आमी जो मेरा आशु पुछी थी रह नाया घरमा उनुबाय को जुआईले मलाया अगालो मारे रभननोबाय अजरूरूनोपर ने जरूरी चाईन यसता पड़े लेखे का छुरी हुदा हो दे दैज देनू हो देना मा पनी दैज को भिरो दियूँ मेरा आफन तारूले पनी मलाय दबाब दिये का धी बहलोर मा पड़े कोई साब किताब निकालनोपर च बनेर तरहानी नया जेनेरेशन आउ भवा आमीले ते सुखर ना हो देना एक छिन सम्मा रुआबासी चलू दियर कल्यान अगालो मारा रोयो विवाबाय को तेस्त्रो दीन वहारो दुबई जाना अन्माउना आयको बेला को गटना होयो तेस्पची एक दुधी दिन बचेर काटफंडो बाता हामीले थुप प्रह ब्लैंकेट हरो मागायो दोती हरो मागायो रर लुगा र भेश्ट हरो मागायो रर तेस्पची चोरी सभाईला लेर मुशा हरो टोल मागायो माईले फोटो पनी पठायको चुँ मुसलीम टोल चार से पच्ची स्थान हमीले ब्लैंकेट बाढ़ियो तेसे गरी धोतीर अन्यला लुगा हरो बाढ़ियो सभाईले छोरीर ज्वराला लाई आशिरवाद दिये यो गटनालाई नेपाल का मेने स्ट्रीम का पत्री का हरो लेपनी प्रसारण गरेका चन लेखेका चन मैले ता लिंक पनी पढ़ाई कोच दियर गल्याऊन अन्ना पुर्णा पोष्ट को लिंक तपालाई पढ़ाई कोच यह मेरो संचो कटनाव प्रमान को लागी मेरी छोरीर मेरो जोंगाई को हाथ पाट अनुमान नगर और परका मुसलीम टोलर मुशार टोल का गरीब मानी सरले ब्लै जनमाई रहा मेरी आमाले बने को समझन चो छोरी जनमाई इस दहेज दिनों बढ़ जा एबर्शन गरे को भाई उन्तियों बने रहा मेथली भासामा बने को चल चली समझे तराज चुरी हरू रच्वरारू परिबर्थन बयका चन तरह से ले यो कारेक्रम सुनी रहन बयका युबा पुस्तार ले मैं यही बनन चान चौ तिमें अर ले परिबर्थन गरन पर चा समाझ तरही दहेज बाट गले को चांची दहेज ले मांचे ले मारे को चा मांचे ले जलाये को चा मांचे ले अपारन गरे को चा मांचे ले सुसन गरे को चा मांचे बाट चितकार निकाले को चा तिसली यो दहेज ले निसेद करनू परचा तिमें अरूपनी दहेज को नाम बित पईशा को लेन देन न करनू, यसला है त्यागी दिनू, बन्नू असल बन्नू, यही आशिर्वात दिन चाहांचू, मेरो छोरीर जुहाई जस्ते, तिम्यारुपनी उदाराणिया बन्नू. छोरी टोरी को खाहाँ है थेपके जन शाहाँ है, फ corrosion सकत लावात जपी, बन्नू बन्नू, मेरो जचानी वेट्ट धिनाुतानी मिन्मजक्श्ट, तिम्यारुए रहन जसे शोंका, डिकत रूमा wn λόक को लावाना हैшейले जदिता चाहाँий को बन्मिया गाले जजए